गठिया या संधिवात का बहुत ही सरल आयुर्वेदिक उपचार जरूर सुने। दोस्तों, आजकल घुटनों में दर्द, कमर दर्द, जोड़ों का दर्द बहुत आम हो गया। अब हर किसी को यह प्रॉब्लम होने लगी, चाहे बच्चे हों या बुजुर्ग, हर कोई इस समस्या से परेशान है। तो हम आपको कुछ उपाय बताने जा रहे, आप लोग करके देखें, हो सकता है आपको फायदा हो जाए या आपकी बीमारी जड़ से समाप्त हो जाए। तो दोस्तों, अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगे तो इसे दोस्तों रिश्तेदारों के साथ शेयर करें, लाइक करें और चैनल सब्सक्राइब करें।
लक्षण। गठिया रोग कई तरह की दिक्कतों को बढ़ावा दे सकती है। जैसे कि बात करें अनीमिया की, यह अवस्था शरीर में खून की मात्रा को कम कर देती है। साथ ही गठिया का प्रभाव जब ज्यादा बढ़ जाता है तो ऐसे मौके पर व्यक्ति को बुखार भी आ सकता है। गठिया रोग का परीक्षण। याद रखें, जोड़ों में दर्द की समस्या कई परेशानियों को बढ़ावा दे सकती हैं, इसलिए कोशिश करें कि हालात बिगड़ने से पहले आप सही इलाज प्राप्त कर लें। अगर आप डॉक्टर से परामर्श लेते हैं तो वो शारीरिक परीक्षा से जांच करके स्थिति देख सकते हैं। ज़रूरत पड़ने पर कुछ टेस्ट भी हो सकते हैं, जैसे कि 1. लैब टेस्ट, खून की जांच, पेशाब मूत्र की जांच या joint fluid. 2. Imaging test, X-ray, CT scan, MRI, ultrasound. गठिया रोग के कुछ प्रकार। वैसे तो गठिया रोग के लगभग 100 से भी ज्यादा प्रकार हैं, जिस वजह से विभिन्न परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है, लेकिन यहाँ हम आपको कुछ मुख्य प्रकार से परिचित कराएंगे। 1. osteoarthritis. osteoarthritis अस्थि संधिशोथ। यह गठिया रोग के सबसे आम रूप में गिना जाता है। ऐसी अवस्था में व्यक्ति के जोड़ों में दर्द और सूजन के साथ साथ हिलने ढुलने की गति पर भी असर पड़ता है। osteoarthritis हमारे जोड़ों के कार्टिलेज पर नकारात्मक प्रभाव डालती है और धीरे धीरे कार्टिलेज टूटना शुरू हो जाते हैं। 2. rheumatoid arthritis. rheumatoid arthritis रूमेटी संधिशोथ। इस प्रकार के arthritis से हमारे जोड़ों की परत को हानि होती है। rheumatoid arthritis में शरीर की प्रतिरक्षा प्रणाली इम्यूनिटी सिस्टम अपने ही शरीर के ऊतकों पर हमला कर देती है। जोड़ों की परतों को क्षति पहुंचने की वजह से जोड़ों में दर्द और सूजन जैसी समस्याएं हो जाती हैं। 3. गाउट। गाउट का दूसरा नाम वातरक्त भी है, जो हमारे पैरों पर प्रभाव डालता है। इस तरह की परिस्थिति में जोड़ों में दर्द और सूजन की अनुभूति होती है, खासतौर से बड़े पैर के अंगूठे में। पैर में अचानक दर्द होना गाउट का एक लक्षण है। 4. Septic arthritis. Septic arthritis इसे इन्फेक्शियस arthritis भी कहा जाता है, जो कि जोड़ों के ऊतकों और तरल पदार्थ का संक्रमण है।
सेप्टिक arthritis बच्चों में भी पाया जाता है और इसके होने के मुख्य कारण रक्षा तंत्र का कमजोर होना है। 5. Ankylosing spondylitis. Ankylosing spondylitis. इस तरह का गठिया रोग वैसे को किसी भी जोड़ को प्रभावित कर सकता है, लेकिन ज्यादातर यह रीढ़ की हड्डी में होता है। ऐसी अवस्था में व्यक्ति को आराम करते समय या रात को सोते समय भी कमर दर्द की समस्या हो जाती है। 6. Juvenile idiopathic arthritis. Juvenile idiopathic arthritis. यह एक ऐसे प्रकार का गठिया रोग है जो बच्चों में पाया जाता है। ऐसी अवस्था में हाथ, घुटनों, टखनों, कोहनियों और कलाई में दर्द या सूजन की शिकायत देखने को मिलती है। हालांकि यह शरीर के अन्य अंगों पर भी अपना प्रभाव डाल सकता है। 7. Reactive arthritis. Reactive arthritis. इस तरह के गठिया रोग में व्यक्ति के जोड़ों, आंखों, त्वचा और मूत्रमार्ग प्रभावित होते हैं। आमतौर पर रिएक्टिव arthritis का प्रभाव 20 से 40 वर्ष के लोगों के बीच में दिखाई देता है और ज्यादातर पुरुषों में इसकी समस्या देखने को मिलती है। और बने रहें इस वीडियो के अंत तक, आगे हम आपको इसका आयुर्वेदिक इलाज भी बताएंगे। गठिया या संधिवात की सबसे अच्छी दवा है मेथी, हल्दी और सूखा हुआ अदरक माने सौंठ। इन तीनों को बराबर मात्रा में पीसकर इनका पाउडर बनाकर एक चम्मच लेना है गर्म पानी के साथ सुबह खाली पेट, तो इससे घुटनों का दर्द ठीक होता है, कमर का दर्द ठीक होता है। 1.5 से 2 महीना ले सकते हैं। और एक अच्छी दवा है, एक पेड़ होता है उसे हिंदी में हरसिंगार कहते हैं, संस्कृत में पारिजात कहते हैं, बंगला में शिउली कहते हैं। उस पेड़ पर छोटे छोटे सफ़ेद फूल आते हैं और फूल की डंडी नारंगी रंग की होती है और उसमें खुशबू बहुत आती है। रात को फूल खिलते हैं और सुबह जमीन में गिर जाते हैं। इस पेड़ के 5 पत्ते तोड़ के पत्थर में पिस के चटनी बनाइए और एक ग्लास पानी में इतना गर्म करो कि पानी आधा हो जाए, फिर इसको ठंडा करके रोज सुबह खाली पेट पियो तो 20-20 साल पुराना गठिया का दर्द इससे ठीक हो जाता है। और यही पत्ते को पिस के गर्म पानी में डाल के पियो तो बुखार ठीक कर देता है और जो बुखार किसी दवा से ठीक नहीं होता वो इससे ठीक होता है, जैसे चिकनगुनिया का बुखार, dengue fever, encephalitis, brain malaria, ये सभी ठीक होते हैं।